जैहिन साथियों एक बार फिर स्वागा थे आप लोगों का competitive junction में तो इससे पहले वाला जो वीडियो आपने देखा हम लोगों ने शाष्ट्री नत्य से related पड़ा था अब हम लोग पढ़ने वाले क्या लोग नत्य जो कि काफी है उसमें से जो very most राएं पी वो लोग में आप लोगों करवाँगों इसके साथ साथ जो कभी exam में नहीं आए वो भी मैंने करवाने का सोचा है क्योंकि आगे जाकर वो exam में आ सकते हैं तो देखते हैं दोस्तों भारती नत्य कला के बारे में हम लोग पढ़ रहे हैं जिसमें कई लोग नत्य और दूसरी तरव राज्य सब मैं दूर अड़ जाता हूं ताकि आप लोगों के याद रहे चीजे ठीक है दोस्तों तो अब लोग स्टार्ट करते हैं लोग नत्य और राज्य सबसे पहले हम लोग बात करें इसकी बीहू की तो बीहू कहां का है आसम मोर्स राइंपी बहुत बार exam में यही पूछा जाता इसके लावा बहुत कम पूछे जाते हैं तो बीहू कहां का है आसम का तो बहुए सारी कैसी होनी चाहिए बहुए सारी awesome होनी चाहिए आसम को हमेशा पन क्या पढ़ते है awesome मतलब बहुत मस्त तो बहुए सारी कैसी होनी चाहिए awesome आगे बढ़े कली गोपाल कहां के awesome तो गोप कि आगे बाद करें तबल चुंगली को पढ़िए चांगली कैसी होनी चाहिए दोस्तो आसम चांगली आसम होती है कि नहीं अंतर रहा होती है और अगे बड़े चाओ जाओ कि नीचे हालाकि पश्ची मंगल भी मनाया जाता है जाओ जो अगया पाई का पाई का कहा का है जार है तो पाई प्लगा के बैठ जाएंगे ज़ाड के नीचे याद रखना ऐसे ठीक उसके बाद में जूमर दोस्तों यह बहुत ही विवाधित चीजह है जूमर कभी-कभी किसी किताब में कहा मिलता है? हरियाना में मिलता है और कुछ किताब में बताती है जारखन अभी जो SSC की एक्जाम हुईती जीडी वाली उसमें हरियाना को उन्होंने सही answer मानके रखा हुआ है तो जूमर कहां का होगी है? जार के नीचे तो अपने सर पे क्या रहेगी छाओं रहेगी जाड के नीचे बैटेंगे तो अपने सर पे क्या होगी छाओं होगी दोस्तो ठीक आगे बड़े भांगडा भांगडा कहा का पंजाब का मुझे लगता है के 100% लोगों को पता होगा भांगडा कहा का है पंजाब का गिद्दा भांगडा जो करते हैं वो पुरुष करते हैं और गिद्ध कौन करती हैं महिलाएं करती हैं भांगडा जैसे ही होता है तो आप अगर याद नहीं रख पा होते हैं ऐसे याद रखना गिद्ध अपने को क्या मार देगा गिद्ध अपने को पंजा मार देगा आगे बड़े किक बंजाब और कालवेलिया नाम की दो जन't जाती है पाई जाती है उससे याद रखना कालवेलिया कहाँ पाई जाते हैं राज़स्तान साइड में कठ फुतली देखो जो व्यक्ति राज करेगा वह सब को क्या करेगा कठ फुतली की तरह नचाएगा राज करने वाले व्यक्ति सब को क्या करते हैं कट कुतली की तरह नचाते हैं आगे बात करें राजसान का सुई सी नहीं तो भाईया जो राज करेगा सुई उसी के हाथों में रहेगी घड़ी की सुई उसी के हाथों में रहेगी जो व्यक्ति राज करता है सुई उसी के हाथ में रहती है, आगे बड़े राऊफ, कहा कहा है, जम्मू कश्मीर का तो देखो अगर आप कश्मीर जाओगे तो आपको बहुत ठंड लगी तो आप क्या करोगे उफ, राऊफ में बोलने पे क्या आ रहा, उफ, तो ठंड लगेगी तो आप करना उफ या रॉफ लाला जम्मू कश्मीर के थे हीकत वैसे आज तक किसी एक्जाम में नहीं आये तो आप चाहें तो याद रख सकते हैं और छोड़ भी सकते हैं दमाली आपको कश्मीर पे जाना है तो बड़ी बड़ी घाटी आईगी हिमाचली में बोलने पेंहा स procurement तो हिमा कि चाहरा इक ही सिर्फfront रहत marine यहाए किराई बहुत चैपेली अपरश्मीर शापती रएक और यहीं से चाहित हैं कोईन ठीक है ऐसे तो अद्ने हैं सब किस किसमा को लुका है तो हैमम कर तो चोड़ा decis jemand UP कि इंदध करें औरीशा को क्या पढ़ना उड़ना रहता है दो आगे कि गोली चलाई में क्या करें हवामें उडवेगी बिज हैंप फिंद का है औरिसा को आपने कुछ ऊंच खाया उसका पीज निकाला और वीज उड़ा दिया बीज को क्या कर दोगे आप उड़ा दोगे वीज को क्या कर देना उड़ा देना ठिक आगे बात करें मुखोटा, युद्ध्रत्य और ॡफ्ला तो अरूण ऑंचलパदेश के तीनों अरूण नाम का लड़का मुखोटा महुत बनाता है यह मुखोटा बहुत पहनता है मेना दोस्ति यह बहुत प्रियमित्र है तो मुखोटा अरुन बहुत ज्यादा मुखोटा बनाता है यह मुख लगाता है युद्ध करते रहता है अरुन क्या करता है बहुत ज्यादा युद्ध करत देवर है किसे साथ युद्ध करता मैं कि द सा युद्ध करता करें अगे बात करें देखो मैं यह कभी-कभी पूछ लेते हैं इनमें से कौन शाष्ट्री नर्थ्य है यह करते हैं तीक है चार ओप्षिन ते तो देवर आ रहा और तमिलनाडू को हमेशा आपन क्या पढ़ते हैं, मिलन, तो किसका मिलन, उधर हम लोग ने क्या पढ़ा था, भरत नाट्या में भरत और राम का मिलाप, और इधर देवर और भाबी का मिलन हो जाएगा, देवर भाबी का मिलन, आगे बड़े सिलम बटम, तो सील और बट्टे का मिलन हो जाएगा, है न, ओखली में सर दिया तो मूसल से क्या डरना, तो सील बट्टा, सील और बट्टे का मिलन हो जाएगा, तो तमिलनाडू सील बट्टे का मिलन, आगे बात करें, लाउनी बहुत फेमास है, महाराष्ट का, जो महाराष्ट में नह ठीक आगे बात करें ले जीम महाराष्ट्र तो पूरे राष्ट्र में जीम है के नहीं छोटी से छोटी जगा में भी जीम खुला हुआ है अगर जीम नहीं है तो क्या है गाउं में अखाडा मतलब इसका क्या पूरे राष्ट्र में क्या है जीम है तो ले जीम पूरे में यहां रहने का स्थान भूंत तो पूरहम आप करता है क्या करते रहता है तो राष्ट में क्या होता ही है तो तो होता ही है आगे बात करें तो गुजरात में गया गरबा बहुत फेमस है डांडिया भी बहुत फेमस है वहाँ पर गरबा और डांडिया फेमस है गुजरात का तो मुझे लगता है ये तो सभी को पता है फिर आरा दीपक तो दीपक कब जलाते हैं गुजरात के पीछे के आरा रात तो र पानी गडवाल और कज्री कहां कि है उत्राखंड के हैं वैसे दो-तिन जगह का है उत्तर प्रदेश क Record देजिए तो कज्री नाम की जो लड़की है वह उत्तरफ को कंद में ताकि आपके आपको कनैंगल ऌके लिटी खंड खंड में मतलब टुकडो टुकडो में उत्तर देती है आगे बात कर लेते हैं इसकी गडवाली तो गडवाली को कैसे कर लो गडवाली गडवाली को आपको हमवर्क में दे दिये जाता है है ना गडवाली आप हमवर्क में करिए फिर बात करें पंथी और पांडवानी कहां का है 36 गड़ तो देखिए पांडवानी आप डारेक्ट याद रखिए पांडवानी बहुत ज़्यादा फेमस है 36 गड़का और 36 गड़की एक महिला है जो बहुत ज़्यादा फेमस है जिनका नाम क्या है तीजन बाई, तीजन बाई करती है पांडवानी यूट्यूब कभी उनके वीड़ेओ देखियेगा आप बहुत ज़्याद़ा फेमस हैają क्वानी के लिए को आप याद रखिए कि पांडवानी कौन करती है तीजन बाई करती हैं उनके एक त्म बुरा उता बचाते हैं ठीक है काली माता काली माता के वहां पर जात्रा निकलती है याद रखना आप जात्रा कहा निकलती है पश्ची मंगल तो बंगले में ही क्या होगी जात्रा निकलेगी जात्रा को क्या पढ़ लो यात्रा पढ़ लो तो बंगला इतना बड़ा होगा तो महीं के महीं घुमते घुमते य गाना गाने में यक्ष बहुत नाठक करता है गाना-गाने में ऐसे यहांद रखना इदर हरा यक्ष that अहां कहाथ कर अगयधा तो यक्ष बहुत ज्यादा नाठक करते हैं आगे बढ़त इसольше आ फरन安क करते देखाऊगा आपने अक्सर कहानी में कि भूत मिला उसको और क्या कर दिया उसने बीड़ी मांग ली तो ज़ादा नाटक करता उसको बीड़ी कही शोग है आजकल तो बड़ी बड़ी सिग्रेट चल गई है वो नय जमाने के भूत ही नहीं मिल रहे हैं बस बीड़ी मांग रहे तो नाग किस पे चड़ जाएंगे लपिट लेंगे बंबू के उपर क्या कर लेंगे लपता जाएंगे कौन नाग लाए कूट ले मनी पूर जिसको मनी मिल जाएगे उसको कूट देंगे बलाए इसके मनी के पीछे पड़ा भागा बिचारा भागा भागा गया और जिसको म किसी वज़े से छोड़े होंगे मैंने कि किसी नहीं कहीं एक्जाम में नहीं आएंगे इसलिए यह बहुत ही ज्याला फेमस थे मैंने आप लोगों को यह करवाइं तो शास्रीनरत्य और लोकनत्य यह जो सीरीज थी यहीं पर खतम होती है दोस्तों इसके बाद इसके जो दोस्तो धन्यवाद